hello everyone, मैं Pooja Chaudhary Khushi makeover से welcome to my channel. तो आज मैं फिर से आप लोगों के लिए एक हेयर कट वीडियो लेकर आई हूँ और ये जो हेयर कट है ये थोड़ा सा डिफरेंट है क्योंकि जो क्लाइंट है हमारी उनको अपने फेस के अकॉर्डिंग इस कटिंग को कराना है। और आप इनके हेयर को देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा बाल है इनका, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा कम है सर पर बाल या बहुत ज़्यादा हल्का बाल है, बहुत अच्छा बाल है। बट क्या है, बहुत ही डल है, मतलब हेयर में ना बिल्कुल भी चमक नहीं है, बहुत ड्राई हेयर है इनके और उसमें ना कॉम करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। ऐसे बालों को कट करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है क्योंकि मोटा बाल होता है, ऐसा बाल जो होता है ना वो काफ़ी मोटा होता है। तो सबसे पहले हम लोग बालों को गीला कर लेंगे और उसके बाद इनको जो है कॉम कर लेंगे बहुत अच्छे से। और उसके बाद इनकी जो नीड है, मतलब इन्होंने जो हमसे बोला है कटिंग के लिए, हालांकि इनकी कटिंग मेरे ही पार्लर पर होती है हमेशा, बट इस बार इन लोगों ने बोला कि मुझे अपनी लेंथ भी ज़्यादा शॉर्ट नहीं करानी और थोड़ा सा कुछ डिफरेंट करना है। तो इनके बालों में ज़्यादातर जो होती है वो lazer with step ही होती है और वो ही आज होगी, बस हल्का सा हम लोग उसमें ट्विस्ट देंगे और थोड़ा सा अलग तरीके से उसको करने की कोशिश करेंगे ताकि वो और अच्छी लगे। तो सबसे पहले डालेंगे हम लोग लेज़र। लेज़र डालने के लिए आप लोगों को मैंने कई बार बताया है कि एयर टू एयर पार्टिंग हमें करनी है और सबसे पहले हमें एक साइड से बाल आ, कट करना स्टार्ट करना है। तो देखिए हम लोगों ने गाइडलाइन तैयार कर ली, जो सबसे पहले हम लोगों ने बालों को कट किया वो हमारी गाइडलाइन होती है और उसके उसको ही अब हम लोग फॉलो करते चले जाएंगे। लेंथ हम लोगों को जितनी निकालनी थी वो हमने पहले ही गाइडलाइन तैयार कर ली, उसके बाद अब उससे हम उस इनके बालों को मिलाते चले जाएंगे। तो इस तरीके से थोड़ी सी टेढ़ी कैंची चलाइएगा और जब बालों को आप नीचे छोड़ेंगे तो आप देखेंगे कि बहुत ही अच्छे लेज़र के साथ में देखिए बाल नीचे गिरता है। तो इस तरीके से अगर आप करेंगे और आधे बाल हमें एक साइड से कट करने होते हैं और आधे बाल हमें दूसरी साइड से करने होते हैं कट, जब भी हम लोग लेज़र करते हैं। तो इस तरीके से सबसे पहले हम लोग लेज़र करेंगे क्योंकि इनका बाल जो है ना वो lazer with step दोनों को मिक्स कटिंग वाला ही इनका बालों का टेक्सचर है, उसी तरीके से इनकी कटिंग भी होती है। तो देखिए आप लोग देख सकते हैं आ, अब जो है इनका एक साइड का बाल हम लोगों ने देखिए हल्की सी टेढ़ी करके कैंची और कट कर लिया है। और अब इसके अलावा अब हम लोग आएंगे दूसरी साइड। दूसरी साइड से भी हमें इसी तरीके से कट करना है कि सबसे पहले जो है वो हम लोग एयर टू एयर पार्टिंग में साइड के बाल लेंगे और उनको हल्का सा जो है एक दूसरे के साथ मिलाते चले जाएंगे। इनकी आगे से ना ऑलरेडी कट है बाल, बट हमें उसमें थोड़ा सा लुक इनका डिफरेंट देना है क्योंकि इनके फेस पे ना आ, जो सूट करेगा उस तरीके का हम कट इनको आगे से देंगे। तो सबसे पहले हम लोग लेज़र डाल लेते हैं। लेज़र के लिए हम लोगों ने देखिए थोड़े से बाल लिए और हमने इधर की भी एक गाइडलाइन तैयार कर ली और उसके बाद अब उसी को हम लोग मिलाते चले जाएंगे। आधे बाल हम एक साइड से कट करते हैं और आधे बाल हम दूसरी साइड से कट करते हैं लेज़र में। और देखिए बिल्कुल टेढ़ी कैंची चलाते हैं और बहुत अच्छे से ना कैंची से कट करते चले जाइए आप और काफ़ी अच्छे से कट हो जाएगा। इनका बाल ना काफ़ी हार्ड है तो कैंची चलने में बहुत ज़्यादा दिक्कत करती है, मोटा बाल है इनका काफ़ी। तो देखिए इस तरीके से हम लोगों ने लेज़र जो है वो इधर की साइड में भी डाल दिया है।
और बहुत इजी होता है इस तरीके से आ, कटिंग करना। Step by step कटिंग करिए, बहुत ही अच्छे से कटिंग करिए ताकि आप लोगों को बिल्कुल भी कन्फ्यूज़न ना हो, बिल्कुल भी दिक्कत ना आए। और मेरी जो कटिंग वीडियो होती हैं वो बहुत पसंद आती हैं आप लोगों को और काफ़ी मेरे चैनल पर अवेलेबल हैं कटिंग वीडियो। अब देखिए हम लोग इनके सारे बालों को पीछे लेकर आ गए हैं। अब हमें इस तरीके से ना सारे बालों को पीछे कर लेना है और अब हम स्टेप डालेंगे। और अभी हम लोगों को शेप नहीं देनी है क्योंकि अभी हमें स्टेप डालना है बालों में। तो इनके बालों में मुझे मल्टी स्टेप डालना है, तो मैं स्टेप जो है वो सबसे पहले सेंटर पार्टिंग देखिए ऊपर से ले रही हूँ। सेंटर पार्टिंग से आप लोग बिल्कुल गोलाई में बालों को लीजिए, बहुत अच्छे से कॉम करिए, फिंगर के बीच में फंसाइए और उनको बिल्कुल सीधा करके कट कर दीजिए। जो भी आपको लग रहा है कि हाँ हमें इतना इतना ऊंचा स्टेप चाहिए होता है, उसको बिल्कुल सीधा कट करिए। यही आप लोगों को बस ध्यान रखना होता है कहाँ हमें टेढ़ी कैंची चलानी है, कहाँ पर हमें आ, बिल्कुल सीधा कट मारना है, ये हमें ध्यान रखना चाहिए। और अब हम देखिए सेंटर से हम लोगों ने काट दिया था, अब हम लोग सेंटर के भी थोड़े बाल लेंगे और साइड के भी थोड़े बाल लेंगे, उनको एक दूसरे के साथ में बिल्कुल मिक्स करके बिल्कुल सीधा सीधा कट करेंगे। अब हम आ जाएंगे दूसरी साइड। दूसरी साइड भी हमें इसी तरीके से करना है। जो कटिंग हम ऑलरेडी सेंटर से कर चुके थे उसमें से ही हम थोड़े से बाल लेंगे और उन्हीं के साथ में साइड के दूसरे बाल भी मिला देंगे। फिंगर से बहुत अच्छे से ग्रिप रखिए, बहुत अच्छे से कटिंग करिए, बहुत ईजी होता है इस तरीके से कटिंग करना, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होता है और बहुत सुंदर कटिंग आती है गाइज। और मेरे पर पास जो है पार्लर पर ज़्यादातर रेगुलर कस्टमर है मेरे, जिन लोगों की सालों से मेरे यहाँ पर ही कटिंग हो रही है। तो देखिए इस तरीके से हम लोग जो है कटिंग की हल्की सी शेप देंगे। आ, ये जो कटिंग होती है इसमें ज़्यादातर वी शेप में आता है, तो इस तरीके से ही हम लोगों को ना वी शेप में इनकी कटिंग दे देनी है क्योंकि इनको आ, बहुत ज़्यादा शॉर्ट में बाल नहीं कराने हैं। तो हम लोगों ने एक्स्ट्रा ही निकालने की कोशिश की है, जितना भी बाल इनका डेड हो रहा था बस उसको निकाला है हम लोगों ने। और देखिए हमने वी शेप में इनके साइड से बाल कट कर दिए, पूरा मिला दिया है। बट हम फिर भी एक बार क्रॉस चेकिंग करेंगे और हल्का सा स्लाइसिंग वाली कटिंग जो होती है वो करेंगे साइड से और उसके बाद हल्का सा मिला देंगे। ये फिंगर के बीच में रख के बालों को मिलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है क्योंकि कटिंग जब हम कभी भी कर रहे हैं तो हमें क्रॉस चेकिंग जरूर करनी चाहिए। हालांकि ये बिल्कुल परफेक्ट है, कहीं से ऊंची कहीं से नीची नहीं है, बट फिर भी एक बार अगर हम लोग कर लेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस तरीके से अगर आप लोग कटिंग सीख रहे हैं और आप चाहते हैं कि बहुत ही ईजी मेथड में बहुत अच्छी अच्छी कटिंग आप लोग सीखें, तो आप लोगों को इन सभी बातों का ध्यान रखना है, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी है। और ये कटिंग मुश्किल से पाँच से दस मिनट में हो जाती है, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आती है, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और फिंगर के बीच में देखिए मैं रख के हल्का हल्का सा इसको मिलाती चली जा रही हूँ, जहाँ से भी मुझे हल्का फुल्का बाल ऐसा लग रहा है कि हाँ ऊंचा नीचा हो रहा है और मुझे कट करना चाहिए, मैं उसको कट कर रही हूँ। और इस तरीके से कटिंग करने से आपकी कटिंग कहीं से भी ख़राब होने का डर नहीं है, आपके क्लाइंट कभी भी आपकी शिकायत नहीं करेंगे आपकी कटिंग की, सब लोगों को बहुत अच्छे से पसंद आएगी। तो देखिए पीछे से इनकी कटिंग ऑल ऑलमोस्ट हो चुकी है। आगे से इन्होंने हल्का सा अपने छोटे छोटे बाल जो हैं वो हल्के फोरहेड पर कटाए थे ताकि इनका फेस का जो लुक है वो थोड़ा सा चेंज लगे। तो हल्का हल्का सा फंसा कर देखिए मैंने फिंगर के बीच में बाल और इस तरीके से कट कर दिया है। तो आगे से थोड़ा सा इनका लुक हम लोगों ने डिफरेंट कर दिया और इनको बहुत ज़्यादा ये कटिंग पसंद आती है। और ये हमेशा मेरे यहाँ पर ही कटिंग कराती हैं और आपने पहले भी इनकी वीडियो देखी होंगी मेरे चैनल पर कटिंग की। और देखिए आगे से ना इनका फेस का थोड़ा सा लुक हम लोगों ने डिफरेंट कर दिया। तो यही छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं जिसका हमें ध्यान रखना होता है। कस्टमर के अकॉर्डिंग कटिंग कीजिए, जैसी कस्टमर की नीड है, छोटे बाल रखने हैं छोटे, बड़े रखने हैं बड़े, उस तरीके से ही कटिंग कीजिए और अपने आप बेस्ट देने की कोशिश कीजिए। तो मेरे चैनल पर आप लोगों को बहुत कुछ देखने के लिए मिलेगा और काफ़ी अच्छी अच्छी वीडियो मिल जाएंगी चैनल पर देखने के लिए। तो एक बार चैनल को बहुत अच्छे से सर्च करिए और अगर पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और जब भी सब्सक्राइब करें तो प्लीज़ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और उसमें ऑल नोटिफिकेशन को दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पे मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बताइएगा ज़रूर वीडियो कैसी लगी। Bye bye.